पिछड़ों की बात करें तो पिछड़ों का एक बड़ा मुद्दा है जिसपे करीब करीब सभी पिछड़े नेता बोल रहे हैं, चाहे वो नीतीश कुमार हो, अखिलेश यादव हो, तेजस्वी हो, जातीय जनगणना वाला, उस पर आप कहां ठहरते हैं?
पहला सवाल मेरा इन लोगों से है, हम इसके समर्थन में, हम विरोध में नहीं है, लेकिन पहला सवाल, हाँ, मैं जाति जनगणना का विरोधी नहीं हूं, समर्थन में हूं, लेकिन
आप किस बात के समर्थन में हैं? आप ये कह रहे हैं कि जातीय जनगणना होनी चाहिए,
मैं होनी चाहिए, कोई गलत नहीं है, लेकिन मैं इनसे सवाल कर रहा हूं जो आज सवाल उठा रहे हैं...इनके समर्थन से 10 वर्ष 2004 से 2014 तक इन्हीं लोगों की बैसाखी के सहारे केंद्र में कांग्रेस की अगुवाई में सरकार चल रही थी, तभी जाति जनगणना भूल गए थे। आज एक गरीब माँ बाप का बेटा देश का प्रधानमंत्री है और कई राज्यों के अंदर, देश के अंदर अलग एक वातावरण बना हुआ है, तो केवल यह एक चुनावी मुद्दा है। जैसे जब कोई चुनाव आए कोई एक नया मुद्दा ला करके खड़ा कर दो। जितना गरीबों की भलाई के लिए इन्होंने काम किया, जिन्होंने वोट लिया है, कभी नहीं किया।
अगर आप इसके समर्थन में हैं, क्या आपने इस पे किसी से कहा पार्टी में, उसको सुना नहीं जा रहा, बात आपकी मानी नहीं जा रही, या आप सिर्फ ये आपने कभी प्रेस में इसमें बात की?
नहीं, ये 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 विवाद ही नहीं, ये विवाद ही नहीं है। हमारे यहाँ इस विषय को लेकर कोई विवाद नहीं है। महत्वपूर्ण बात ये होती है जो बिहार के अंदर कह रहे जाति जनगणना होनी चाहिए, कर लो भाई। और जाति जनगणना करने से आपको स्टेट को कौन रोक रहा है? लेकिन जाति जनगणना कराना पिछड़ों की समस्या का, दलितों की समस्या का, आदिवासियों की समस्या का समाधान नहीं, उनके लिए ईमानदारी से काम करने की जरूरत है।
तो अगर समाधान
अब वो नहीं कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे हैं ध्यान बटा दो।
अगर समाधान नहीं है तो आप इसके हक में क्यों हैं? आपने स्वयं कहा कि आप इसके हक में हैं।
नहीं, वो विपक्ष मुद्दा बना रहा है, मैं समर्थन में हूं, हमारी पार्टी भी कोई इसके विरोध में नहीं है, लेकिन वो केवल मुद्दा, राजनीतिक मुद्दा बना रहे हैं। और पिछड़े वर्ग, वर्ग का मैंने कहा ये भला नहीं चाहते जो जाति की बात कर रहे हैं।
मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जातीय जनगणना का लाभ होगा कि नहीं होगा?
अब लाभ हानि का तो मुझे आकलन अभी नहीं बता सकता, लेकिन मैं ये मैं इसलिए समर्थन कर रहा हूं क्योंकि इसको मुद्दा बना करके वो हीरो बनना चाहते हैं, लेकिन वो हीरो नहीं, पिछड़े के पिछड़ों की नज़र में जाति, जो जाति के नाम पर राजनीति करते हैं जातिवाद की, उनकी नज़र में वो जीरो हो चुके हैं, इसलिए हीरो बनने का रास्ता खोज रहे हैं।
तो आप फिर क्यों समर्थन कर रहे हैं इसका? केशव जी, ये तो बात गलत है।
भाई एकदम सही बात है।
मैं ये बात गलत है कि आप सिर्फ उनको रोकने के लिए हाँ। आप बिना जाने कि क्या लाभ है क्या हानि है आप एक स्टैंड ले रहे हैं।
अच्छा, आप उनसे पूछ दो, उनसे वो बता दें क्या लाभ हानि है, वो बता ही नहीं सकते हैं। वो केवल मतलब क्या है, कौवा का ले गया उसके पीछे भागना शुरू, देखते नहीं अपना। वो इस प्रकार की बातें जब भी किसान आंदोलन चलवाए उसके पीछे कौन खड़ा था? राजनीतिक दल खड़े थे। क्यों खड़े थे? क्योंकि भाजपा के खिलाफ कैसे उनका सिंहासन हिलाए। लेकिन किसान भी समझता है, गरीब भी समझता है, मजदूर भी समझता है।
मजबूरी है, हम क्या करें?
क्या मजबूरी है मेरी बताइए।
आपकी मजबूरी प्रोफेसर है, क्यों नहीं ललितपुर की बच्ची के साथ आइए बोलिए।
मैं अभी आपको बताती हूं, मैं अभी आपको बताती हूं कि मैंने।
ललित।
ओए होए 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 होए, नमकीन के चटकारे लेते हुए टकटकी मार के डिबेट शो को पॉज रिपीट कर कर के देख रहे हैं जोगिंदर जी। इनकी तरह आप भी देखें अपने फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।